नमस्कार, मैं हूँ Anju DokaniaSoशलमीडियाहिंदीकवितासाहित्यरचना काठमांडू नेपाल से और आप Anju DokaniaSoशलमीडिया चैनल पर काव्यांजलि में सुनेंगे आज एक नई रचना जिसका शीर्षक है कूटनेसेबढ़तीImmunityपावर। जी हाँ, बहुत ही मज़ेदार और भावपूर्ण रचना है, सुनिएगा। मैंने काफ़ी बुजुर्ग दादाजी से पूछा कि पहले लोग इतने बीमार नहीं होते थे जितने आज हो रहे हैं। तो दादाजी बोले, बेटा पहले हम हर चीज़ को कूटते थे, जब से हमने कूटना छोड़ा है तब से ही हम सब बीमार होने लगे हैं। मैंने पूछा, वो कैसे? दादाजी मुस्कुराते हुए बोले, जैसे पहले खेत से अनाज को कूट कर घर लाते थे, घर में मिर्च मसाला कूटते थे, कभी-कभी बड़ा भाई छोटे भाई को कूट देता था और जब छोटा भाई उसकी शिकायत माँ से करता था तो माँ बड़े भाई को कूट देती थी और कभी-कभी कभी-कभी तो दादाजी भी पोते को कूट देते थे। यानी कुल मिलाकर कूटने का सिलसिला निरंतर चलता रहता था। कभी माँ बाजरा कूटकर शाम को खिचड़ी बनाती थी। पहले हम कपड़े भी कूट कर धोते थे मोगरी से। स्कूल में मास्टर जी भी जमकर कूटते थे। जहां देखो वहां पर कूटने का काम कुटाई ही कुटाई चलता रहता था, जिससे कभी कोई बीमारी नजदीक ही नहीं आती थी। सबका इम्यूनिटी पावर मजबूत बना रहता था। जब कभी बच्चा सर्दी में नहाने से मना करता था तो माँ पहले उसे कूट कर उसकी इम्यूनिटी पावर बढ़ाती थी और फिर नहलाती थी। जब कभी बच्चा खाना खाने से मना करता था तब भी माँ पहले कूटती थी, फिर खाना खिलाती थी। ऐसे ही ऐसे ही सबका इम्यूनिटी पावर कायम रहता था। तो कुल मिलाकर सब कुटाई की महिमा है। जी हाँ, सब कुटाई की महिमा है जो आजकल बंद हो गई है। तो मित्रों, कुटाई भी ज़रूरी है जिससे हम सब बीमार ज़्यादा रहने लग गए हैं, इसलिए कुटाई बहुत ज़रूरी है ताकि बीमारी हमारे आसपास भी ना फटके। है ना बहुत ही मज़ेदार रचना। सोशल मीडिया पर इसे पढ़ी थी और आप लोगों के साथ इसे शेयर करने से स्वयं को नहीं रोक पाई। मैंने सोचा कि इतनी भावपूर्ण रचना है, आप भी सुने और हमारे बुजुर्ग जो किया करते थे उसके महत्व को हम समझें, उसके पीछे क्या प्रयोजन था उसे समझें। तो इसी के साथ मैं लूँगी अनुमति। काव्यांजलि में फिर से एक नई सुंदर रचना लेकर हाजिर हो जाऊंगी आपके सामने। तब तक के लिए नमस्कार।